नवश्कार बिंद भारत में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ दीपती आई रुख करते हैं आज की खास खबर के साथ सीमेंट फैक्टरी के खिलाब धीरे धीरे लाम बंद होने लगे हैं किसान रीवा जिले में पहले जेपी सेमेंट अब अल्टराटेक सीमेंट के नाम से जानी जाने वाली सीमेंट फैक्टरी ने किसानों की लगबग दो सो बासट हेक्टर जमीन लीज में मांगी है किसानों की बगार सहमती के खसरे के 12 नंबर कॉलम में फैक्टरी का नाम दर्ज हो गया है देखिए हास रिपोर्ट आज हम आपको दिखाएंगे 260 हेक्टेर जमीन का सच जमीन का सच दिखाऊंगा आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे होगे अल्टरा ट्रेक सेमेंट बेला सेमेंट वर्क्स उसके ठीक पीछे प्लांट आप देख रहे है इसी प्लांट में सेमेंट बनती है कभी यह जेपी सेमेंट के नाम से जाना जाता था अब इसका नाम बदल कर अल्टरा ट्रेक हो गया है इसी से जुड़ी हुई आज की कहानी है कहानी बहुत छोटी सी है 262 हेक्टेर जमीन यानी 660 एकर जमीन का मामला है रिवा कलेक्टर ने भी खसरे में 12 नंबर कालम में उस जमीन को चढ़ाने का आदेश कर दिया है इसी चानने समझने के लिए हम उन गाओं का दौरा करेंगे और आपको दिखाएंगे पूरा मामला क्या है फिलहाल के अब तक की खबरों में इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें बिंद भारत के साथ तमश्का